अगर आपका पेट साफ नहीं होता है, ठीक समय पर साफ नहीं होता है, तो ये 100 से ज़्यादा बीमारियों को आमंत्रण देता है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों कब्ज, एसिडिटी, गैस, अफारा जैसी समस्याओं के लिए मार्केट में आपको बहुत सारी दवाई मिल जाएगी, लेकिन ये उतना काम नहीं करता है। तो आज जो मैं आपसे रेमेडी शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। कभी-कभी दोस्तों हम लोग उल्टा सीधा खा लेते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में खा लेते हैं, पेट फूला फूला लगता है, बहुत ज़्यादा भरा भरा लगता है। तो ये रेमेडी पेट को साफ करने में बहुत ही ज़्यादा असरदार है। अगर पुराना से पुराना कॉन्स्टिपेशन है तो उसे आपको किस तरह से ठीक करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि आज मैं आपसे दो रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही ज़्यादा असरदार है। तो दोस्तों ये कॉन्स्टिपेशन, गैस, अफारा जैसी समस्याओं को ही ठीक नहीं करता है, बल्कि ये वेट को लॉस भी करता है, क्योंकि हम ऐसी सामग्री इसमें मिलाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और इसे आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। तो किस तरह से देना है वो भी मैं आपको बता दूं। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दें। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मैंने लिया है अजवाइन, और ये जो अजवाइन मैंने लिया है पैकेट वाला लिया है, बिल्कुल साफ।
तो दोस्तों अजवाइन पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है, जिससे कि कब्ज, अपच जैसी समस्या से राहत मिलती है और इसका लगातार यूज करने से गैस बहुत ही आसानी से निकलता है और इससे पेट बहुत ही जल्दी साफ हो जाता है।
और पेट में होने वाले दर्द से ये राहत पहुंचाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पैकेट वाला अजवाइन लिया है और ये मोटा-मोटा दाना होता है, बिल्कुल फ्रेश होता है। और ये देखिए मैं दूसरा भी आपको दिखा देती हूँ, ये खुला वाला है और इसमें धूल मिट्टी कण होते हैं। अगर आप इसका यूज करते हैं दोस्तों तो ये टेस्ट जो है मुँह का कड़वा कर देगा, ये अच्छा नहीं होता है। तो इसलिए आपको पैकेट वाला ही लेना है, जो कि देख सकते हैं बिल्कुल ही फ्रेश है। इसका दाना बिल्कुल मोटा-मोटा है, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए बिल्कुल फ्रेश है, इसमें कुछ भी गंदगी नहीं है। तो आप इसे बिना साफ किए भी इसका यूज कर सकते हैं। और अजवाइन को हम कितनी मात्रा में लेंगे ये भी जानना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो वीडियो को कहीं से भी स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक छोटी सी कटोरी ली है, आप चाहे तो यहाँ पर चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि हम कोई भी चीज़ अगर हम डालेंगे तो माप से ही डालेंगे, तो इसीलिए यहाँ पर चाहे तो आप एक कटोरी ले सकते हैं या फिर चम्मच से इसका यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे छोटा कटोरी से एक कटोरी भरकर मैंने यहाँ पे अजवाइन लिया है। और आप अगर कम बनाना चाहते हैं तो कम ले सकते हैं, ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब यहाँ गैस पर आपको कोई भी एक पेन चढ़ा देना है और इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी अजवाइन। तो देख सकते हैं बिल्कुल छोटा सा कटोरी है और आप यहाँ पे चम्मच से भी चार से पाँच चम्मच इसमें डाल सकते हैं। इस बात का ध्यान रखना है कि जितना हम अजवाइन लेंगे उसी के अनुसार हम सभी चीज़ों को इसमें ऐड करेंगे। तो बस लो फ्लेम में आपको इसे भूनना है।
दोस्तों अजवाइन पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है, जिससे कि कब्ज में राहत मिलता है।
दोस्तों, अजवाइन में थाइमोल कार्बोक्रोल होता है जो हमारे पेट में होने वाले बैक्टीरियल फंगल को होने से रोकता है, जिससे कि पेट में सूजन, अपच जैसी समस्याएँ नहीं होती हैं। तो देखिए, इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, इससे ज़्यादा हम इसे नहीं भूनेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अब एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं। तो मैंने इसे लो फ्लेम में ही भूना है ताकि इसके जो भी पोषक तत्व है वो बने रहे। तो यहाँ पर देखिए, मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और हल्का ठंडा कर लेते हैं। जब ये हल्का ठंडा हो जाए तो एक मिक्सी का जार लेना है और इसके अंदर डाल करके हम इसका बिल्कुल फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। तो देखिए, मैंने इसके अंदर डाल दिया और इस तरह से फाइन पाउडर इसका तैयार हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। देखिए, बिल्कुल फाइन सा पाउडर है, इसको छानने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे प्लेट से ढक देते हैं ताकि इसके अंदर जो भी खुशबू है वो बनी रहे। तो चलिए अब हम जो दूसरी चीज़ लेंगे वो लेंगे सौंफ। तो आप देख सकते हैं मैंने मोटा दाना वाला सौंफ लिया है और ये बिल्कुल फ्रेश है, इसमें ना ही कोई गंदगी है, ना ही कन है, धूल मिट्टी कुछ भी नहीं है, बिल्कुल फ्रेश दाना है। और एक छोटा दाना आता है वो नहीं लीजिएगा। तो दोस्तों, सौंफ की जो तासीर है वो ठंडी होती है और इसमें फाइबर की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है, जिससे पाचन को ये बेहतर बनाता है और इससे गैस संबंधी समस्या बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने उसी कटोरी से एक कटोरी भर करके यहाँ पर मैंने सौंफ ले लिया है। सौंफ में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होने के कारण पेट का सूजन, भारीपन, गैस, एसिडिटी, अपच जैसी समस्याओं से राहत दिलाता है। अगर आप सौंफ का पानी लगातार पीते हैं तो इससे कब्ज में बहुत ही जल्दी छुटकारा मिलता है। अब आपको यहाँ पर लेना है जीरा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पैकेट वाला जीरा का यूज किया है और इसी कटोरी से आपको एक कटोरी जीरा लेना है। यहाँ पर मैं जो भी चीज़ें यूज कर रही हूँ ये आपके पेट को बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो देख सकते हैं एक कटोरी भरकर ही यहाँ पर मैंने लिया है और ये देखिए जीरा भी बिल्कुल फ्रेश है, इसमें कोई भी गंदगी नहीं है। जीरा में लैक्सेटिव गुण होता है जो मल को नरम करके पास करने में हेल्प करता है। दोस्तों जीरे का अगर आप पानी पीते हैं तो ये पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है, जिससे कि गैस, अपच जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। जीरे में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो शरीर को डिटॉक्स करता है। तो यहाँ पर देखिए दोनों चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया है क्योंकि दोनों चीज़ों का जो शेप है वो बराबर है, कोई छोटा या बड़ा नहीं है। अब यहाँ पर आपको लेना है इलायची। तो इलायची का यूज हम अभी नहीं करेंगे और इलायची का यूज किस तरह से करना है वो मैं आपको आगे बता दूंगी। अब यहाँ फिर से मैंने उसी पेन को चढ़ा दिया है और इसमें मैंने सौंफ और जीरा दोनों को डाल दिया है। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम करके इसको अच्छे से भूनेंगे। अब आप कहेंगे कि तीनों चीज़ों को हम एक साथ भी तो भून सकते थे, तो ऐसी गलती नहीं कीजिएगा क्योंकि अजवाइन का जो दाना है बहुत ही छोटा होता है, उसको भुनने में टाइम लगता है और सौंफ और जीरा बहुत ही जल्दी भून जाते हैं।
इसलिए अजवाइन को पहले ही भून लेना है। दोस्तों, अगर आप इस ड्रिंक का लगातार यूज़ करते हैं तो आप देखेंगे आपका weight lose बहुत ही आसानी से हो जाएगा, क्योंकि हम इसमें और भी चीज़ें ऐड करने वाले हैं। तो इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसका धीरे धीरे कलर चेंज हो रहा है और इसे भूनते हुए दो से तीन मिनट हो चुका है। तो देखिए इसका कलर बिल्कुल ही चेंज हो चुका है दोस्तों। तो इससे ज़्यादा हम अब इसे नहीं भूनेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेना है, नहीं तो पेन बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो ये और भी ज़्यादा जल सकता है। तो यहाँ पर मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया था, ये हल्का ठंडा हो चुका है। तो देख सकते हैं मैंने आ, मिक्सी का जार लिया है और इसे में हम डाल देंगे सौंफ और जीरा को। और इसके बाद जो हम दूसरी चीज़ डालने वाले हैं वो है यहाँ पर हींग। जी हाँ दोस्तों, आप ही जाते हैं कि हींग डाइजेशन का काम करता है और ये खाना पचाने में बहुत ही ज़्यादा असरदार है। तो अब हम इसमें हींग डाल देंगे, तो बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालना है। देख सकते हैं एक चौथाई चम्मच के लगभग ही आपको हींग डालना है। आपको सभी चीज़ें पीसते टाइम ही डालनी है ताकि ये आसानी से मिक्स हो जाए। और अब हम इसमें डाल देंगे काला नमक। तो दोस्तों नॉर्मल नमक का यूज नहीं कीजिएगा, काला नमक ही इसमें डालना है आपको। तो आधा चम्मच हम इसमें काला नमक ऐड करेंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे हरी इलायची। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे छः से सात दाना इलायची का लिया है, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। दोस्तों इलायची पेट को ठंडक देने का काम करता है,
तो इससे अल्सर में आराम मिलता है। दोस्तों, अगर आप हरी इलायची का लगातार सेवन करते हैं तो इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होने से हार्ट हेल्थ बेहतर रहता है। अगर आप लगातार इलायची का पानी सुबह खाली पेट पीते हैं तो ये वज़न को तेज़ी से घटाता है। हरी इलायची मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों मैंने इलायची के छिलकों को अलग कर लिया है और इसके बीजों को इसमें डाल दिया है। तो छः से सात हरी इलायची इसमें डालिएगा। अब क्या करना है, इसमें लिड लगा करके इसका बिल्कुल फाइन सा आपको पाउडर बना लेना है।
तो देखिए इसका फाइन पाउडर बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं मैंने सारा ही निकाल लिया है। अब जो यहाँ पर अजवाइन का पाउडर बनाया था वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। तो देखिए अब हम इसमें सारा ही डाल देते हैं और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे पीने का मैं दो तरीका आपको बताती हूँ कि किस तरह से आप इसे पी सकते हैं।
अब आपको एक गिलास में गुनगुना पानी लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है, हल्का वार्म वाटर लेना है और एक छोटी चम्मच से आपको भर करके इस पाउडर का यूज़ करना है। आप चाहे तो गिलास के अंदर ही इसको मिक्स कर दीजिए या फिर आप इसे फक्की के रूप में खा सकते हैं। आप मुंह में डाल करके इस गुनगुने पानी को पी लें।
और इसे आपको कब पीना है, तो आप जब खाना खा लेते हैं उसके बाद आपको इसे रात में पीना है। इसे पीने के बाद आपको कुछ भी मुंह में नहीं लेना है, यानी एक घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है, नहीं पीना है। आप जब सोने जाते हैं उसमें भी आप इसका सेवन कर सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा रहेगा। दूसरा तरीका क्या है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। अब यहाँ गैस पर एक कोई भी बर्तन चढ़ा देंगे और इसमें आपको डाल देना है एक गिलास पानी। तो देखिए मैंने इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है और इस पानी को हल्का गर्म होने देते हैं। देख सकते हैं पानी हल्का गर्म हो चुका है। तो एक छोटी चम्मच से एक चम्मच भर करके इसमें इस पाउडर को डाल देना है और एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसे अब हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करेंगे ताकि इसका जो भी बेनिफिट्स है वो पानी में आ जाए। तो इसका यूज किस तरह से करना है वो मैं आपको आगे बता दूंगी। तो दोस्तों अगर छोटे बच्चे हैं घर में, उसका भी पेट भरा रहता है, पेट फूला रहता है, पेट साफ नहीं होता है, तो उसके लिए आप क्या करें, तो आप आधा चम्मच हल्का गुनगुना पानी में घोल करके उसे पिला सकते हैं। नहीं पीना चाहता है तो कोई बात नहीं, धागे वाली जो मिश्री आती है आप उसका पाउडर बना लें, उसे मिक्स करके भी आप पिला सकते हैं, या फिर आप गुड़ ले सकते हैं। गुड़ को पाउडर में मिक्स करके या तो आप लड्डू बना लें, उस लड्डू को गुनगुने पानी के साथ खिला दें, या फिर आप पानी में ही गुड़ को घोल करके पिला सकते हैं। बच्चे बहुत ही आसानी से पिएंगे और आप देखेंगे कुछ ही दिनों में बच्चे का पेट साफ रहने लगेगा। कब पिलाना है, आप उसे जब खाना खाता है उसके बाद आप पिला सकते हैं, या फिर आप जब रात में सोने जाता है तब आप पिलाएं। तो यहाँ देखिए इसे मैंने चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल किया था, ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। इसे मैंने एक गिलास में निकाल लिया है। अब इसका सेवन किस तरह से करना है, अगर आपको पुराना से पुराना कॉन्स्टिपेशन है तो आप इसे तीन टाइम इसका यूज करें, सुबह, दोपहर और शाम। सुबह जब भी इसका सेवन करते हैं तो खाली पेट करना है और इसे पीने के बाद आधे घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। दोपहर में खाना खाने के बाद इसका सेवन करें और रात में भी खाना खाने के बाद करें। यकीन मानिए पंद्रह दिन लगातार कीजिए, पुराना से पुराना कॉन्स्टिपेशन बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा।
वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।